Class 10 Chapter 10 Circle की exercise 10.2 का जो हम 5th question कर रहे हैं, दीखिए इस question में कहा गया है कि एक circle है, उसके उपर perpendicular जो हम बनाते हैं, वो center से जाता है, यह हमें प्रूव करना है, पहले इसको समझते हैं, डाइग्राम से तो इसमें कहा गया है, जो tangent है, इसके point of context से होते हुए, जो line जाती है, अगर हम draw करते हैं, यह perpendicular है, अब देखिए strand, इसमें mathematically प्रूव करने की कोई जड़त नहीं है, यहां देखा जाए तो it is self-prude, यहां पर यह prude है, जो भी यहां से perpendicular जाएगा, तो आगे बढ़ाए हम तो radius होगा, यह और आगे बढ़ाएं, तो यह diameter बन जाएगा, ऐसे ही हम यहां पर कोई tangent बनाते हैं, तो भी यह से जाके मिलेगा, यह center से तो radius होगा, यह और आगे बढ़ाएं तो diameter होगा, हर तरफ से हम try करें, तो यह center से ही होके जाएगा, तो radius होगा यह diameter होगा, तो जो भी यह प्रूट तो simply हम स्टेटमेंट क्या दे सकते हैं यानी पर्पेंडिकुलर on the tangent if extended will be either radius or diameter and radius and diameter always passes through the center so it is प्रूट